गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बच्चों, आज की वर्चुअल क्लास में मैं आपको Sanskrit पाठ सात प्रहेलिकाएं पढ़ाने जा रही हूँ। पाठ को पढ़ाने से पहले पाठ में आए शब्दार्थ आपको समझाए जाएंगे। पहला शब्द है आदि ही, जिसकी हिंदी हुई आरंभ। दूसरा अपदहा या अपदो, जिसका मतलब है बिना पैर के, क्योंकि पदहा की हिंदी होती है पैर, लेकिन इसमें आ उपसर्ग लगा हुआ है तो हो गया आपका अपदहा, जिस तो हुआ आपकी इसकी हिंदी हुई है बिना पैर के। पंडितः बुद्धिमान या विद्वान। अमुखा, मुख का मतलब है मुख, लेकिन उपसर्ग लग गया आ तो हो गया आपका अमुखा, बिना मुख के। स्फुट वक्ता, वक्ता का मतलब है बोलने वाला, स्फुट का मतलब है स्पष्ट, तो स्फुट वक्ता की हिंदी हुई स्पष्ट बोलने वाला। धराया, धरा आपका स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए षष्ठी विभक्ति में आया आपका धराया, जिसकी हिंदी हुई पृथ्वी के। धूमाहा धुआं। बोधयति प्रथम पुरुष एक वचन है, बोधयति की हिंदी हुई बताता है, बताती है। वृक्षाग्रवासी, वृक्षाग्र का मतलब है पेड़ की चोटी पर, वासी का मतलब है रहने वाला, तो वृक्षाग्रवासी की पूरी हिंदी हुई पेड़ की चोटी पर रहने वाला। त्वग वस्त्रधारी, धारी का मतलब है पहनने वाला या धारण करने वाला, वस्त्र का मतलब है कपड़ा या वस्त्र, त्वग मीन्स चमड़ी रूपी, तो त्वग वस्त्रधारी की हिंदी हुई चमड़ी रूपी वस्त्र पहनने वाला। बिभ्रत, जिसकी हिंदी हुई है धारण करता हुआ। तो बच्चों, आपके जो पाठ सात प्रहेलिकाएं में शब्द आए हुए हैं, इनके अर्थ लिखने, यानी शब्दार्थ आपको याद भी करने हैं और अपनी कॉपी पर लिखना भी है। यही आपका आज का गृह कार्य है। धन्यवाद।